आप सभी लोगों को स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस का यूटूब चैनल पर और हाँ जी आपके लिए खुशकबरी है आज हमारे यूटूब चैनल पर आएं सिये सिवा गोयल जी इंडारेक्ट टेक्स एक्सपर्ट और जी एस्टी के अंदर जो रिफंड्स है जो एक्सपोर्ट है उसमें तो पूरी महारत हासिल है सरको तो मैंने सरको क्यों बुलाया है अगर आपने मारी पिछली वीडियो देखी हूँ तो उसमें हमने तीन सरकुलर पर डिसक्शन कर लिया था लेकिन सर चार सरकुलर ऐसे हैं मैं उन्हें कई बार बढ़ चुका हूँ चार सरकुलर अगर आप पढ़ोगे तो आपको भी समझ में बहुत कम आएंगे तो इसलिए मैंने सरको बुलाया कि सर एके करके हमें इन सरकुलर के बारे में बताएं इसमें क्या चीज है हाला कि अगर आप देखोगे तो बहुत कम क्लाइंट ऐसे होते हैं जो इन सरकुलर स मिल जाता है तो इस तरह की नोलिज सब लोगों के पास नहीं होती तो इस वीडियो को अंत तक बने रहना इसे देखते रहना क्योंकि आपको बहुत सारी नहीं चीज़ों के बारे में पता चलेगा तो सर आपका वेलकम है मारे यूटुब चैनल पर थैंक यू सो मच विडियो देखी आपने बहुत बहुत भुष्यों पी तरहिके से जो पहले 3-4 उनको एक्सप्धुत किया है और बहुत अच्छे से ब्यूस चैनल सी और आपने बहुत अच्छे से सार्वन को एक्स्प्लियन किया है जो सब्सक्राइब है आज नगे करेंगे तो मेंथ करें तो circular 174 जो इशू हुआ है इसे इशू किए है 6 जुलाई को तो वो circular कहता है कि आपके पास अगर आपने client ने refund apply किया था और वो refund गलती से आपने apply कर दिया और officer ने भी गलती से उसे sanction कर दिया और वो आपके पास credit भी होगा आपके पहले बड़ी अजीब सी बात है कि गल्थ रिफंड एप्लाई हुआ और उफिसर ने भी उस गल्थ रिफंड को नहीं पकड़ा और वो उसने सैंक्शन कर दिया और डिस्बर्स भी हो गया और बाद में पता लगा चाहे डिपार्टमेंट से पता लगा ओडिट के दोरान चाह हमें वापस करो डिपार्टमेंट को पैसे वापस कर रहा है तो उसको वो क्रेडिट वापस चाहिए जो उसका इंपुट क्रेडिट उस टाइम पर रिवर्स हो गया ता जब उसको रवेजन मिला था तो अब जब उसका यृपंड उसमें वापस दे दिया to उसके पास कोई form नहीं था ना department के पास कोई functionality नहीं थी, जिसके तुरू department, client को credit वापस कर सके, तो client क्या करता था, वो 3B में उस credit को claim कर लेता था, और आपको पता है, जब से 2B active हुआ है, तो department 2B को match करता है जो 3B में उन्होंने credit avail कि है तो credit जादा आता था department notice issue करता था वो बताता था जी मैंने refund ले लिया था मैंने उसका credit लिया officer convinced नहीं होता था तो बहुत दिखते आ रही थी अगर शिवा गोयल जी मैं इसे analyze करूँ तो इसे इस तरीके से समझिए कि let's suppose मैंने यहां पर input goods और input service ले रखी है और मेरे पास 10 करोड का ITC है ठीक है ना 10 करोड का ITC है अब मैंने कहा कि मुझे refund लेना है ठीक है न क्योंकि मैं क्या कर रहा हूँ without payment of tax वाले procedure में चलो और मुझे इसका refund लेना है तो जब मैं इसका refund apply करने जाता हूँ तो मान लो मुझे Mr. X मिलते हैं officer मैं कहता हूँ कि sir मुझे पाच करोड का refund दे दो credit leisure में कितना मांट है दस करोड और मैं कितने कर रिफेंट मांग रहा हूँ पाच करोड का ओफिसर कहता है अरे जैन साब क्या चोटी बात करती तुमने तुम दस करोड का refund लो ना मैं दूंगा अरे मैं नहीं सर मेरा बंद ही आज करोड का है आप मुझे पाच करोड कर दो और मैं तुम्हें 10 करोड का देतों तो मैंने क्या करा कर दस करोड का refund अप्लाई कर दी जैसे मैंने 10 करोड का रिफेंट अप्लाई करा तो मेरे क्रेडिट लेजर से 10 करोड निकल गए और ऑफिसर ने मेरे देखा दो महीने बाद ट्रांसफर होगे और जैसे वो ट्रांसफर होगे जो व्यक्ति आया उनकी जंगा पर उन्होंने कहा कि इस कपिल जैन ने पांच करोड का रिफंड एक्स्टर ले रखा तो मुझे नोटिस आगिया अरे मिस्टर जैन साब तुम्हारा रिफंड बंदा पांच करोड का और तुमने कितने का ले लिया दस करोड का अब मैं यह तो नहीं कहा सकता कि मुझे ओफिसर ने बोला था तो यहां पर असैसी को यह देखना चाहिए कि अगर उसका जो जैन्वान रिफंड है उसे वही क्लेम करना चाहिए अब उसके पास जब नोटिस आया सेवनटी फूर में कि तुमारा जो रिफंड है तुमने एक्स्ट्रा लिया हुआ है इसे वापस करो अब मैंने ठीक है भाई साब मैं तो पहली कह रहा तो मुझे रिफंड नहीं मिलना चाहिए चलो मैं इसे वापस कर देता हूं तो मैंने क्या करा जो मेरा पाच करोड का ए मैं वापस कर रहो डिपार्टमेंट कर रहा है हां वापस कर दे लेकिन करें तो करें कैसे भाई मैं तुम्हें दे रहो तो मैं क्या करता था मैं पेमेंट कर देता था डियार सी 3B में क्लेम कर लो अरे बाइस अब 3B में कैसे क्लेम कर ले यह 3B का तो ITC ही नहीं तो यह वाला इशू था आपने बिल्कुल ठीक किया है यह एक्जेक्टली इशू था और इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए सर्कुलर 174 ने एक मोड दे दिया एक डिपार्टमेंट को फंक्शनलिटी दे दी PMT03A यह एक नया फॉर्म इस सर्कुलर के जरीए डिपार्टमेंट ने कहा कि ओफिसर जो क्रेडिट आपको बापसी देगा वह इस फॉर्म के जरीए देगा जिसका नाम है PMT03A तो आप सोच रहे होंगे कि क्या यह फॉर्म PMT03A अभी एक्टिव हो गया तो सर्कुलर में लिखा है कि जब तक यह फॉर्म प्रैक्टिकली पोर्टल पर नहीं आ जाता तब तक ड इफेक्ट देने में पोर्टल में चेंज लाने में तो उन्होंने कहा सर्कुलर ने कहा कि जब तक आप यह PMT03A ओनलाइन नहीं कर देते तब तक उन्होंने कहा कि आप राइटिंग में रिक्वेस्ट करोगे और उसका एनेक्जर भी कपिल जी इन्होंने सर्कुलर में दिया रिक्रेडिक्ट देने चाहिए जब आपका क्रेडिट वापस कर देना चाहिए और आपको क्रेडिट लाजर में वो क्रेडिट रिफ्लेक्ट कर देना चाहिए और जैसी यह ओनलाइन आ जाएगा तो आपको प्यम्टी 0 3A से फंक्शनालिटी एक्टिव हो जाएगी और आपका क्रेडिट लेजर में रिफ्लेक्ट करने लगेगा और यहां पर यह कहना चाहता हूं अपने यूजर्स को जो हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं अगर किसी ने कुछ भी तरीके से एक्स्ट्रा रिफंड ले लिया है वह अभी वापस कर दो क्योंकि अगर डिपार्ट्मेंट चित्थी वेजेगा तो हो सकता है वह सेक्शन सेवंटीफोर में बेज ले और अगर तुम्हें वापस करना है तो अभी उसे तुरंट डियार्सी जूरो त्री से वापस कर दो और अपने क्रेडिट लेजर में उसे ले ले क्योंकि हो सकता है अगर आपके आजाए तो फ्यूचर में आप कहीं प हो जाएगी तो वह क्रेडिट आपका वापस आजाएगा तो कपिल सार बिल्कुल ठीक क्या रहे हैं हमें सिरव और सिरफ इलीजिवल रिफंड का ही रिफंड लेना चाहिए कई बार कपिल जी ऐसा भी हुआ कि कई बार क्लारिटी नहीं थी हाँ जासे कि कस्टम के गेस में बहुत से रिफंड ले लिए गए पर उसकी क्लारिटी नहीं थी तो गलती से लिए गए आज सर्कुलर आए हैं 176 तक क्लारिटी बढ़ने लगी है जी स्टी लोग इवाल हो रहा है तो यह भी रिजन था तो गलत हो सकते हैं तो आज मैंने यह नहीं बोला कि हर बार ऑफिसर नहीं ज्यादा दिया है गलत रिफंड कई वा हो जाते हैं मैंने तो यह एक्जामपल इसले दिया ऐसा भी रिसेंट में गुडगावा केस में हुआ था तो इसे आप अधर्वाइस ना लीजेगा हमारे कोई भी अगर जेस्टी ओपिसर वीडियो को देख रहे हैं तो कुछ केसिज में ऐसा भी हुआ है सर इस सर्कूलर में और कुछ आड़ान करना चाहेंगे तो यह सर्कूलर एक वैलकम सर्कूलर है जिसमें की डिपार्टमेंट के साइट पे फंक्शनालिटी को बढ़ाया गया है आप सबको पता हो का पी एमटी जिरो फ्री और इन प्लेस है वो है जिसमें डिपार्टमेंट की वापसी जो आपको क्रेडइट मिलेगा यह उसके लिए यूज होगा इसको पी एमटी जिरो फ्री से अन पीजिएगा तो थृस वैलकम हूव और लिए टेश एगा उन अगेजंटी इस फोने प्रीजिप लाम्हर के नेक्र पोटल पर भी अक्टिव कर दे ताकि मैन्यूल काम कम हो जा हमें ऑफिसर से जो मैन्यूल इंटर्वेंशन करनी पड़े वो कम हो जी सर इसमें आप दूसर सर्कुलर हम कौन सा डिसकस करेंगे तो लेट उस डिसकस सर्कुलर इसके बारे में थोड़ा सा बताई हाला कि इसके जो यूजर सोंगे ना वो कम होंगे लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अगर सर्कुलर आया तो क्या आया कल अगर आपसे कोई पूछ ले क्योंकि इंदुस्तान में सर क्या होता जो काम की चीज है वो तो बंदा पूछता ही पूछता है लेकिन जो काम की नहीं है वो कहता अच्छे यह बताएं इसमें क्या था तो सर प्लीज इसके बारे में एक्स्प्लेइन किजिए तो यह सर्कुलर नंबर जो 176 है वह आपका सर्कुलर ड्यूटी फ्री शॉप्स और ड्यूटी पेड शॉप्स के लिए हैं आपक सब्सक्राइब करें कांट की जाती है जबकि हमारे पहले भी सर्कुलर इशु हो चुके हैं 106 25 2019 यह हमारा 29 2019 को सर्कुलर इशु हुआ था और जो ही क्रेंट का सर्कुलर है यह सर्कुलर को विड्रोव करता है वहाँसे आप देखेंगे तो आप समझोंगे आरे 176 इस आपको बता दू कि जो सर्कुलर नंबर 106 बटे 25 बटे 2019 था वह रिफंड अलाव करता था इन ड्यूटी पेट शॉप्स और ड्यूटी फ्री शॉप्स को जो भी क्लाइंट को सेल करते थे यह टूरिस्ट को जो सेल करते थे लेकिन इनको इनपूट सर्विसेंज का कर रहे हैं तो हमारे यह जिरो रिक्रingen प्रेट प्लाइट्म क्योंकि आपको पता है एक्सपोर्ट के इन्पूट मुट्रौर सर्विसेज का如何 मिलता है तो है इनंपूट से वहते हैं जुक्राइज चुपर यह सर्विसे से मेरा कोई धोस्त है और मैं यहां पर इंडिंडिय का laptop दे अब अगर मैं इसे Apple का laptop export करता हूँ तो यहां पर मेरे पास option हुआ करता था कि भाई मैं export with payment of tax कर दूँ ठीक है ना जी या without payment कर दूँ मैं कुछ भी कर सकता हूँ हम पर यह option होता है अगर मैं with payment of tax करता हूँ तो मेरे को होता क्या है input का भी मिल जाता है capital goods का अब ही मैं ले लेता हूँ input service का भी क्योंकि मैं with payment of tax कर दो लेकिन अब हुआ गया कि USA वेक्ति कहने लगा कि ऐसा करता हूँ मैं इंडिया गूम नहीं आ जाते हूँ और जब मैं घूम कर जाओंगा तभी laptop ले लोगा अब USA वेक्ति आ इंडिया तो जब यहां पर इंडिया में पर्चेज करता है तो हम उससे कहते हैं कि भाई लोकल से मत पर्चेज तो हमारा मेहमान है तेरे लिए अपने क्या अगर रखा है जब तू जाएगा जब किसी को गिफ्ट देते जाते समय जाते समय देते त जो कि जब तो हमारे घर से जाएगा तो एयरपोर्ट भी सारी फैसिलिटी सब चीट करने के पास जब तू फ्लाइट से उड़ने वाले होगा उससे पहले तेरे लिए यहां पर दुकाने खोली हो और उसे तुझे कोई टैक्स नहीं देना अब यह जो दुकान है वहां पर पर उनके खर्चे बहुत मेंगे वह रेंट पे करती होंगी तो होता गया था कि इनके पास इंपूट पूटा था किसका इंपूट परचेज करा उसके अलावा इंपूट सर्वीस का और कैपिटल गोड़्स का तो इन लोगों की डिमांड यह थी कि जब हम भी तो एक्सपो का रिफंड दिया जाए तो गवर्मेंट ने का अबना अलग-अलग लगाई है उन्होंने बोला कि भाई जैसे कोई टूरिस्ट इंडिया में आ रहा है उसका भी वही प्रोसीजर होगा जो सेक्शन सोला में पहले होता था सेक्शन सोला हमारा जो आईजिस्टी का उसमें ल सर्कूलर लाए है सर इसमें यही कहना चाहरा है इस सर्कूलर के साथ सर जो अभी 47th काउंसल मीटिंग की नोटिफिकेशन भी आई है तो उसमें एक नोटिफिकेशन इसके साथ मैं लिंक कर देता हूं जो इससे रेलिमेंट है राइट इस नोटिफिकेशन 14 by 2022 पैरा 9 अगर आप देखेंगे तो वह ओमिट करती है रूल 95 एको राइट अब रूल 95 एको रेट्रोस्पेक्टिवली ओमिट कर दिया गया तो जो रूल 95 ओमिट हुआ है वह इसी वजह से हुआ है कि वह इंपूर्ट सर्विजिस का भी उनको रिपन्ट अलाओ कर दिया जाए और बड़ी पटिल वर्सेज यू आई यह केस है फिर सी आई एयर ड्यूटी फ्री एंड डिटेल सर्विसेज लिम्टिड यह केस है और अतीन क्रिशन वर्सेज यू आई 2019 इतने सारे केसी हो चुके थे कपिल जी कि इतनी रिप्रसेंटेशन और कोट के ओर्डर आ चुके थे कि इनको य 99 क्या हुआ सब कुछ ओमिट करने से वहां पर रूल 95 हो गया और यहां पर सर्कुलर नंबर 106 हो गया जिसकी वजह से इंपुट और इंपुट सर्विसेज का जो रिफंड है जो बड़ी डिमांड थी इन आउटलेट्स की ड्यूटी ड्यूटी पेट शोप्स की वह उनको अलाओ हो गया और विल्कम स्टैप और उनकी आज मांग पूरी हो गई है तो हम क्या सकते है कपिल जी कि जिएस्टी है वह धीरे-दीरे इवॉल्व कर रहा है और मिचौर एक बच्चा हो रहा है ताले बड़ा श्राप्ती बच्चा है अब दीरे-दीरे मैच्वर्टी की त चानल ने के वाद ना बहुत सारी चीज़े नहीं सीखने मेच जैसे कि अब आएक सर्कुलर में लिखा हुआ है कि एक्स्पोर्ट ओप एलेक्ट्रीशिटी ठीक है ना जी के लिए हमने ? करा है इससे पहले मुझे लगता था कि हमारा देर भी electricity export करेगा क्योंकि मैं अगर यूपी में हूँ तो वहां पर तो electricity बहुत कम है तो जब हमारे देश के लिए ही नहीं है तो export क्यों करेगा जब हमने से गूगल पर सर्च करा तो पता लगा कि हिंदुस्तान भी electricity export करता है किसे करता है पाकिस्तान को बंगलादेश को नेपाल को भुटान को अब जब यह electricity export होती है तो सर हर व्यक्ति तो electricity export नहीं कर सकता अब पता भी निया कि एक्सपोर्ट होगा कैसे अब ऐसा थोड़ी जोगा कि electricity के तार जा रहे है तो ऑफिसर चेक करेगा कि वहीं कितनी export हुई क्या हुआ तो इसके बारे में कुछ relaxation ना है तो आप जरह हमें इसमें बताइए कि इसमें relaxation है तो अगर आपको कोई क्लाइंट ऐसा है कि जो electricity को export करता है तो आपके लिए relevant है नहीं तो तब तक आप एक जपकी ले सकते हो नींद की हम दो मिनट में डिसकस करते हैं पर सर यह point बड़ा relevant है मैं सोचता हूं कि सबको यह electricity का देखना चाहिए क्लाइंट को क्या confusion होती थी प्रोफेशनल्स को क्या confusion होती थी सर यह any other category बताएंगे कौन सी है इसमें कौन सा refund apply होगा बिल्कुल सर पाच छे category अगर export invertibility structure की थी access payment की थी तो सब को रहता थे यह any other में कौन से cases आएंगे तो जी आ गया है वो case जो any other category में आएगा तो हां मैं पर बात कराऊं export की power generating units की जो export करती है electricity कपिल जी ने बिल्कुल ठीका electricity की इतनी शोटे जाए और हम देख रहे हैं कि क्या electricity भी export होती है इंडिया से बार तो देखिए सब कुछ export होता है जो भी इंडिया में manufacture होता है everything can be exported even the electricity so tower generating units were facing lot of problem regarding refund on the electricity exported by them to the foreign foreign nations तो उनके लिए कोई mechanism नहीं था कोई clarity नहीं थी कि जी हम refund कहां apply करें अब कपिल सर आप कहोगे जह export करें तो export के हैं न कॉलम उसमें क्यों नहीं करते हैं कपिल से बताईए export किया with payment or duty shipping bill number कहां से लाएं shipping bill नंबर नहीं या automatic आता नहीं और without payment भी करते तो उसमें भी जे स्ट्रेवन में shipping bill की detail मागता है और उनके पास को shipping bill नहीं था क्योंकि ship में जात तो बैठ कर जाती नहीं लेट जाती नहीं वह transmit होती है through wires तो इसके लिए आउप राइट ली एक न्यू रूल्स की जुरुति एक न्यू मेकैनिसम की जुरुति जो आज हमारे यहां पर circular number 175 जो इशु हुआ उसने detail की तो आप देखें पांच साल हो गए जेस्टिक और आज हमें पता लग रहा है कि electricity जो power generating units है क्या से रिवर्ट को apply करें मेरे तो 34 साल हो गए मुझे आज बता लग रहा है कि हमारा हिंदुस्तान electricity एक्सपोर्ट भी करता है तो पात साल बात तो बड़ा जायज रिवर्ट का पता लगना तो आएए हम circular number 175 जो मैं आपको बड़ी जल्दी से ब्रीफ कर देता हम कि 175 क्या कहता है तो देखिए circular नंबर 175 कहता है कि आप एक्सपोर्ट अगर करें पावर जनेरेटिंग युनिट आप और अगर आप electricity export कर रहे हैं तो आप रिफंड का अप्लाई करेंगे तो आंसर इस आप एनि अदर की अपको यह देना है कि आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं लेक्टिसिटी के विदाउट पेमेंट आप तक्स तो यहां पर रिमार्क्स करेंगे और हां इन्होंने कहा है कि जब आप आरेबडी जिरो मन में अप्लिकेशन डाल रहे हैं तब आप किर्प्या करके क्राइडिट लाइजर को रिवर्स ना करें अभी अप्लिकेशन के टाइम पर इसको रिवर्स ना करें तो सब कब करें अभी आते हैं कि कब करना आपको क्राइड लाइजर को रिवर्स तो इन्होंने बताया कि आपको क्या क्या चीज़े अप्लोड करनी है और आपको डिट स्टेटमेंट्स इशू की स्टेटमेंट्स 3A और 3B और साथ में इन्होंने कहा कि जो भी पावर जनरेटिंग यूनिट है वह अपलोड करेंगी कोपी ऑफ स्टेटमेंट ऑफ शेडियूल्ड एनरजी फॉर एलेक्रिसिटी एक्सपोर्टेड वाइदा जनरेशन प्लांट्स इन्दा फॉर्मेड एज एन एक्जर वन देखिए रीजनल जो भी पावर जनरेटिंग यूनिट्स होती है उनका एक रीजनल एनरजी अकाउंट मेंटेन करती है एक गवर्मेंट की कमेटे रीजनल पावर कमेटी सेक्रेटी है जिसको आप आर पीसी के नाम से जानते है और पावर कमेटी इनके एकाउंट मेंटेन करती है पॉटल पे जिसको आप बोलते है आर ये डाट इस रीजनल एनरजी अकाउंट तो उसमें मंत और मंत उनकी डिटेल मेंशन होती है कि इन्होंने कितनी एक्सपोर्ट की किस डेट को की तो वो सारी डिटेल इस अकाउंट सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर दिक्कत क्या है वो ट्रांस्मिशन चलता चला जा रहा है तो कौन सी हैसी डेट पकड़े जहां से हम टाइम बाड रिफंड को ले सकी माला कंटीनियर सप्लाई हो तो क्या इन्होंने क्या मेकानिसम दिया कि जो भी वो आरी एकाउंट ह है और जिस मंत का आप रिफंड ले रहो उसका end of the month date ली जाएगी तो आप यहां पर कर लीजे accordingly it is hereby clarify that highlight कर दीजे in case of export of electricity the relevant date we shall be last date of the month in which electricity has been exported as per monthly आरी एकाउंट जो RPC के यहां पर आपके maintain हो रहे है और जो formula है वो और लेस्ट वही है टर्नोवर अफ जिरो रेटेट सप्लाई गोड्स और सब्सक्राइब अब वो बोले कि जो रेट है वो क्या लिए जाएगा तर्नोवर जो एक्सपोर्ट की टर्नोवर है वो क्या ली ज आपने electricity export की और आपने invoice में लिख दे 10,000 kilowatt की तो आपकी lower count की जाएगी उन दोनों में से जो कम होगी तो मतलब जो आ रहे है के अब वह आप से लेने आ जाएगी कि हम भी एक्सपोर्ट अप लेक्टिसीटी कर रहे है तो हमें भी बता दो इतना डीप आपने इस सर्कुलर को पढ़ लिया है सर इसमें कुछ एड़ोन करना यह हम सर्कुलर बस एक बार स्टेट्मेंट 3 और 3B मैं दिखाने जाए तो आप आप उसे जी एश्ट्र 3 भी ना समझ लेना ठीक है ना और एक बात और पताना चाहूंगा कि जब प्रॉपर ओफिसर को लगेगा कि हां इनका रिफंड एड्मिसिवल आइस पर दा फॉम्ला होकी है स्कूरूटरी होकी है तब वह आपको राइटिंग में रिक्वेस्ट करे वह भी DRC03 का तो वह आपका सैंक्शन कर देगा RFD 0506 इशु कर देगा और यह देखिया स्टेटमेंट यह एनक्सर वन इन्हों नहीं दिया है जिसमें आपको यह आरिये काउंट देना है और स्टेटमेंट 3A 3B वह अभी इन प्रोसेस है पर वह 3B वह 3B नहीं है जो GSTR 3B है वह दो अलग है तो अब हम यहां पर बात करते हैं कौन सो सर्कूलर रह गया है सर हमारा सर्कूलर नंबर 173 यह क्या चीज़ कहता है सर देखिये सर्कूलर नंबर 173 बात करता है इनवर्टे ड्यूटी स्ट्रक्चर की केसिस की सर आपको पता होगा सर्कूलर नंबर 135 एक सर्कूलर आया था जिसमें इनवर्टे ड्यूटी स्ट्रक्चर के रिफरेंट को लेकि कुछ क्लारिफिकेशन इशू की गई थी उस सर्कूलर में एक पारा था 3.2 पारा 3.2 सर्कू में नहीं आता है और आपको refund नहीं मिलेगा तो होता क्या है हुआ कि कुछ ऐसी units थी जैसे में example लेता हूं कि कुछ ऐसी units थी जिन cases में जैसे कि अगर आप supply करते हो किसी entity को जो public funded research institution है under notification 47 by 2017 तो अगर general rate 18% है तो उनको concessional rate दिया गया 5% तो वो refund के लिए जाते थे वह परेट कंसेशनल 5% और इंपुट ऐटीन परसेंट तो हमें लिची वलाना चाहिए हम र्टाइब करते थे कुछ कैता है जा पर आउट्पुट रेट सेम इंपुट रेट सेम है कंसेशन से कम हो गया पर वह पढ़ता था ग्रोस रेट नेशन देना बंद कर दिया सर्किलर और बॉर्ड ने इस circular के जरीए ये कहा कि जो concessional notification है जो ये rate कम हुआ है ये 18 से जो 5% rate हुआ है ये भी inverted duty structure के refund में लाई करेगा उसी category में आएगा और उनको ये refund allow हो जाएगा तो ये welcome हुआ अगे उन सब assesses के लिए जो concessional rate notification के इंडर आ रहे थे और जिनको officers प्रशान करते थ देते थे एक सो पैंते सर्कुलर का हवाला देते थे अब आप जाएगा उनको सर्कुलर नूंबर 173 दिखाईएगा और दिखाईएगा देखिए इस पहरा 3.2 में ये पहरा एड हो चुका है ये आपके लिए एड हुआ है तो अब बीना किसी दिक्कत के इंवर्टी डूट कर देंगे और उनकी दिखते थोड़ी कम हो जाएगा कि कई बार यहां पर कुछ लो में कुछ चीज़ें ऐसी लिखी होती है जो पूही तरीके से किलियर नहीं होती तो डिपार्टमेंट हमें परेशान करता है तो इसलिए डिपार्टमेंट के लिए सरकुलर आया क्योंकि लेकिन कंसेशनल लेट अगर आपको रिफंड लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी और अगर कोई दिक्कत होती है तो आपके भीट ना सिए शिवा गोल जी है रिफंड एक्सपर्ट तो सर मैं तो यह कहता हूँ एक कोर्स ना रिफंड पर ही बना दो एक कोर्स रियल स्टेट पर बना दो कि जो हमारे यूजर्स इसे देख ले बैई देखो जीएस्ट मैं करता हूँ लेकिन आपको पता है ना मेरा रिफंड थो यूसफुल होगी यह सर्कूलर आदे से ज्यादा लोगों ने सर आदे से ज्यादा प्रोफेशनल ने मैंने भी सोचा छोड़ो यार इसमें क्या है बाकी सर्कूलर को देखो लेकिन आपने इतना डीपली स्टड़ी करा और हमारे सब्स्ट्राइबर को बताया सर इसके लिए और तक्रोफे दन्यबाद और कुछ कहना चाहेंगे सर इस व्यूदियों सर मैं यह ही काना चाहूंगा कि यह सर्कूलर चाह कि आप पढ़कंको स्वेशनल पेजङें आप पढ़ोगे आपको मन नहीं करेगा पढ़ने का इन वीडियो के जरीए के जरीए इनकी मैगजीन की भी सब्सक्रिप्टर आती है वो भी जूरूर लीजेगा सर उसमें भी आप अपडेट कर रहे हैं तो इन सर्कुलर के उपर भी आप जब सब्सक्राइब करेंगे तो आपको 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 आदे घंटे 20 मिनट के अंदर पूरा ग्यान दे जाए चार्चर सर्कुलर आदे घंटे की वीडियो में मिल रहा है तो मैं चाहूंगा कि कपिल जी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और आप प्रोफेशन के लिए बहुत जादा बहुत अच्छा काम करें अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपने मोबाइल में जितने भी मोबाइल नंबर है सबको इस वीडियो को बेज दीजिए चैनल आपने सब्सक्राइब करी लिए अपने दोस्तो